નમસ્કાર મારા વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે વાત કરીશું સ્વાધ્યાયન પોથી પ્રથમ સત્રની અંદર dhoran 6 અને કાવ્ય નંબર 2 એક જગત એક લોકનું સંપૂર્ણ મિત્રો સોલ્યુશન મેળવીશું. તમારે મિત્રો આમાંથી કોપી કરવાની નથી, પરંતુ જવાબ વેરીફાઈ કરવાના છે અને પ્રથમ સૌ પ્રયત્ને લખવાનું રહેશે. પહેલો પ્રશ્ન છે કે સહી વિકલ્પ ચુનકર નિશાના કીજીએ. કવિ કિસકો હમારા ધર્મ માનતા હૈ? तो मानते हैं तो क्षमता। सभी मनुष्य हिल मिलकर किसका निशान लहराएंगे? तो विश्व शांति का। राग शब्द का समानार्थी शब्द पहचानिए तो आपसे राग तो मित्रों गीत। मान शब्द का विलोम शब्द पहचानिए तो अपमान। गलत जोड़ पहचानिए तो दिया तो अंधेरा। निस दिन घर घर में क्या गूंज रहा है तो मधुर गान। इस काव्य में कवि किस विचार को श्रेष्ठ मानते हैं? तो विश्व बंधुत्व। प्रश्न नंबर 2, निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग करके वाक्य लिखिए। सूर्य, सूर्य काफी चमक रहा है। अस्थि, अस्थिया का गंगा में विसर्जन किया जाता है। चूहा, बिल्ली को देखकर प्राण बचाकर भागा। आपको देखकर हमें बहुत हर्ष हुआ। प्रश्न नंबर 3 अ, प्रश्न के उत्तर लिखिए। हमारा धर्म क्या होना चाहिए? तो सबकी प्रगति हो, सबको न्याय मिले और मानवता की रक्षा हो, यही हमारा धर्म होना चाहिए। एक रक्त का अर्थ समझाइए। मनुष्य चाहे किसी भी देश, जाति और धर्म का हो, उसके रक्त का रंग लाल ही होता है। रक्त के रंग की समानता से साबित होता है कि पूरी मनुष्य जाति एक है, भले ही हमारे रूप रंग भिन्न हो, पर भीतर से हम सब एक हैं। प्रकृति के तत्वों की सूची बनाइए। इस काव्य में प्रकृति के तत्व चंद्रमा, सूर्य, भूमि, आकाश, हवा और पानी है। प्रश्न नंबर 4, आप इस काव्य को और कौन-कौन से शीर्षक देना चाहोगे? तो एक विश्व एक धरा तथा हम सब विश्व बंधु। प्रश्न नंबर ત્રણ ब, प्रश्न के उत्तर लिखिए। काव्य का शीर्षक एक जगत एक लोक ऐसा क्यों रखा गया है? पूरे विश्व को एक ही सूर्य प्रकाश देता है, विश्व में एक ही हवा चल रही है और पानी भी एक ही है। सबके जीवन में सुख और दुख समान है। सभी मनुष्य का शरीर मांस और हड्डियों से बना है। इस तरह कवि ने पूरे विश्व को, विश्व की एकता सिद्ध की है। इसीलिए इस काव्य का शीर्षक एक जगत एक लोक रखा है। सभी नदियां अलग-अलग है, फिर भी कवि क्यों कहते हैं एक ही पानी? तो सभी नदियों के पानी वैज्ञानिक संरचना एक जैसी है। सभी नदियों के पानी का मनुष्य के लिए समान उपयोग है, इसीलिए कवि अलग-अलग नदियों के पानी को बाहर जो पानी दिखता है वैसे ही पानी अंदर ही सभी नदियों के होते हैं, इसीलिए एक ही पानी कहते हैं। भावार्थ के संदर्भ में पंक्तियां लिखिए। जीवन एक सुख दुख की कहानी है, तो जीवन है सुख दुख की एक कहानी। हम उल्लास के साथ आनंद के गीत गाते हैं, हर्ष भरे गाए हम राग सुहाने। हर एक मनुष्य का रक्त एक समान है, एक देह एक रक्त। सभी राष्ट्रों में एकता का भाव होना हमारा कर्तव्य है, तो राष्ट्र में ऐक्य ही यही कर्म हमारा। इन सभी की धरती माता एक ही है, एक चंद्र, एक सूर्य, एक भूमि, आसमान। काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। तो राष्ट्र में ऐक्य यही कर्म हमारा, प्रगति न्याय मानवता धर्म हमारा। संसार के सभी राष्ट्रों में एकता का भाव लाना ही हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य है। हम सब मिलकर प्रगति करें, सबके साथ न्याय हो, मानवता की रक्षा हो, यही हमारा धर्म बने। हर्ष भरे गाए हम राग सुहाने, समता और ममता के गीत तराने। तो हम आनंदित होकर सुंदर राग छेड़े, पारस्परिक प्रेम के गीत गाए। हम समानता और ममता से सब हिल मिलकर रहे। समानार्थी शब्द ढूंढ कर लिखिए। तो भूमि तो क्या आएगा? जमीन। क्या आएगा? जमीन। सूर्य तो दिनकर। क्या आएगा? दिनकर। तेज तो क्या आएगा? प्रकाश। तेज तो प्रकाश। रक्त तो आएगा लह। जग तो दुनिया नहीं पर दुनिया आएगा। क्या आएगा? दुनिया। तराना तो आएगा गीत અને तिमिर तो आएगा अंधकार। प्रश्न नंबर पाँच अ में दिए गए समानार्थी शब्द में से किन्हीं पांच शब्दों के वाक्य में प्रयोग कीजिए। राजा ने ब्राह्मण को जमीन दान में दी। चारों ओर अंधकार फैला हुआ था। सूर्य का प्रकाश चारों ओर फैलता है। पहला परिचय दुनिया से करवाया जिसने वो मेरी माँ। मुझे गीत गाना पसंद है। हाँ विद्यार्थी मित्रों, उदाहरण के अनुसार शब्द और विलोम शब्द। दिन तो रात, तो दुख तो सुख, मृत्यु तो जीवन, स्वामी तो आएगा दास, धरती तो गगन, उन्नति तो आएगा अवनति।
दिन में सूरज उजाला देता है, रात में चंद्र शीतलता देता है। તો આવી રીતે આપણે વાક્ય બનાવીશું. सुख में सब साथ होते हैं, दुख में कोई साथ नहीं देता। मृत्यु सबकी निश्चित है, जीवन अमूल्य है। स्वामी के जीवन में मुश्किलें होती है, दास स्वामी की रक्षा करते हैं। धरती पर पत्थर पड़े थे, गगन में पक्षी उड़ रहे हैं। देश की उन्नति हो रही है, बुरे काम करने से हमारी अवनति होती है। तो इधर बुरे कर देना है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करके शब्द बनाइए। सागर, गागर, मगर, नागर, जेठानी, देवरानी, सेठानी, नौकरानी। पढ़कर, सुनकर, जोकर, खाकर, सुंदर, मधुरता, उदारता, वीरता, खाता, भारत, छाता, सोना। विद्यार्थी मित्रों, दिए गए चौरस में से उदाहरण के अनुसार संज्ञा शब्द बनाइए और उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो जो कमल, सागर, फूल, हिमालय, गुलाब, भारत, ऐसे आपको संज्ञा को यहाँ से ढूंढना है। फूल, यहाँ फूल सुंदर है। कमल, तालाब में कमल खिले हैं। सागर, सागर की शोभा दर्शनीय है। भारत, भारत विशाल देश है। हिमालय, हिमालय सबसे ऊंचा पर्वत है। आरती, शाम को मंदिर में आरती होती है। गुलाब, बगीचे में गुलाब के फूल खिले हैं। चित्र देखकर चित्र के बारे में आठ दस वाक्य लिखिए। ये चित्र गांव का है। चित्र में कई सारे लोग दिखाई दे रहे हैं। चित्र में एक बैलगाड़ी दिखाई दे रही है। चित्र में बैलगाड़ी पर एक आदमी बैठा हुआ दिखाई दे रहा है। दो पनिहारी पानी लेकर जा रही हैं। वहां पर एक मोर चला आ रहा है। वो एक पेड़ के नीचे एक आदमी बैठा हुआ है। दूर कहीं एक पनियारी पानी भरने के लिए जा रही है। सही जोड़ मिलाइए। पूर्ण विराम तो आएगा सातवां, अल्प विराम छ, प्रश्नवाचक पांच, विस्मयादिबोधक आठ, योजक एक, निर्देशक नौ, कोष्टक तीन, एक हरा एक अवतरण चिन्ह तो चार और दोहरा तो आएगा दो। વિદ્યાર્થી મિત્રો, ત્યાર પછી આગળનો જે આપણો પાઠ છે સમજદાર નન્ની, એનું જો સોલ્યુશન મેળવવા માંગો છો તો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઇબ કરી તમારા મિત્રો સુધી આ વિડીયોને શેર કરવાનું ભૂલશો નહીં.